नमस्कार, मैं हूं आपका अपना b.k singh sir और आप देख रहे हैं maths padho channel. Maths padho channel पर बच्चों एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज 25 जुलाई है और जैसा कि आप सबको पता है कि कल 26 जुलाई से मैं लाइव सेशन में आ रहा हूं। हफ्ते का दो दिन का टाइम होगा, एक Thursday and another day will be Sunday. दोनों दिन सात बजे यानी कि सेवन पी एम आप सबके साथ मैं लाइव सेशन पे आ रहा हूं। कल मैं अपने लाइव सेशन में पॉलिनोमियल का डिस्कशन करूंगा। 40 मिनट्स का, 40 मिनट्स का लाइव होगा जिसमें multiple choice question, fill in the blanks and very short answer question discuss किया जाएगा। ये मेरा पेड बैच जो है जूम ऐप के ऊपर वही लाइव होगा, तो आप लोग यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री एक्सेस कर दिया गया है, तो यूट्यूब पे आप सब इसको फ्री देख सकते हैं। सात बजे का कल टाइम है, तब तक आप पॉलिनोमियल को एक बार अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। आइए आज का जो वीडियो है मास्टरिंग NCERT वीडियो नंबर नाइन का डिस्कशन करते हैं जो Arithmetic Progression का है। अब एपी का जो है यह क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ है। देखिए तेईस क्वेश्चन ऑलरेडी मैं पहले करवा चुका हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों ने उन तेईस क्वेश्चन की तैयारी कर ली होंगे, ठीक है। और आज मैं दो क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और यह जो एक्सरसाइज जो 5.3 का जो है क्वेश्चन नंबर वन एंड टू का डिस्कशन मैं कर रहा हूं। चलिए, और सब्सक्राइब और लाइक और शेयर भी करते रहिएगा। तो आज हम पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, कह रहे हैं कि find the sum of the following APs. अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, तो करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं एक काम करता हूं, सेकंड करवा देता हूं, थर्ड करवा दूंगा एंड फोर्थ करवा दूंगा, ठीक है। और तीनों की रेटिंग मैं जो है थ्री स्टार की रेटिंग दूंगा। टाइप आपका ए में भी आ सकता है, बी में टाइप आ सकता है और ये बेसिक लेवल का क्वेश्चन आप सबके लिए बनता है। आप सेकंड क्वेश्चन में देखते हैं, हमारे पास कह रहे हैं कि ए का जो वैल्यू है यहां पर माइनस थर्टी सेवन है और डी जो होगा सक्सीडिंग माइनस प्रीसीडिंग होता है बच्चों, तो minus thirty three minus minus thirty seven यानी कि हम माइनस थर्टी थ्री में प्लस थर्टी सेवन को ऐड कर देंगे तो बच्चों ये पॉजिटिव फोर बचेगा। अप टू ट्वेल्व टर्म्स कह रहा है, यानी कि यहां पर n इक्वल्स टू ट्वेल्व भी गिवन है। तो बहुत सिंपल है, यहां पर सीधा एस ट्वेल्व जो है that equals to twelve by two और उसके बाद टू ए, ए के जगह पे minus thirty seven and plus n minus one d यानी कि ट्वेल्व माइनस वन इंटू फोर आप पुट कर दोगे, you will get your answer, यानी कि आ जाएगा छह और सैंतीस को अगर आप दो से मल्टीप्लाई करोगे तो सेवन टू जा फोर्टीन, चार हो गया, तो छह और एक सात हो गया, माइनस सेवेंटी फोर होगा, माइनस सेवेंटी फोर और प्लस जो होगा ग्यारह से चार को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो बच्चों फोर्टी फोर हो जाएगा, यानी कि छह का मल्टीप्लीकेशन चार से चार जाएगा जीरो और सात से चार गया तो ये बचा तीन, यानी कि ये नेगेटिव थर्टी आएगा तो ये आपका माइनस एक सौ अस्सी के बराबर जो है वो इसका आंसर आ गया। यानी कि यहां पर हम लोगों ने जो फॉर्मूला यूज किया है n by two two a plus n minus one d, यहां पर n by two a plus l इसलिए नहीं यूज किया है, यहां पे लास्ट टर्म हमारे पास एग्जैक्टली नहीं पता था, हमें निकालना है कि अप टू ट्वेल्व टर्म्स यानी कि बारह टर्म का सम, ठीक है, याद रखिए, इसलिए हमने n by two two a plus n minus one d. एक बार हम लोग आंसर का करेक्शन जरूर कर लेंगे क्योंकि माइनस वन एटी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि मैं अपने वीडियो को कभी भी एडिट नहीं करता हूं, जो मैं शूट करता हूं, जैसे अभी मैं वीडियो बिल्कुल अभी शूटिंग कर रहा हूं, करने जैसे कंप्लीट होगा मैं इसको आ, पोस्ट कर देता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे, ठीक है, अपलोड कर देता हूं। एडिटिंग मैं नहीं करता, एडिटिंग में टाइम नहीं लगाता, ठीक है। तो कहीं कहीं छोटी छोटी कोई गलतियां हो सकती है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। अब now we are coming to third question बच्चों, थर्ड पार्ट इसका। थर्ड पार्ट में देखते हैं हमारे पास ए का जो वैल्यू है 0.6 है, ए जो है 0.6 है और डी जो है, डी में यानी कि अगर हम 28 से 17 को माइनस करेंगे तो 17 और 10 27 होता है, यानी कि 11 बचेगा और 1.1 का डिफरेंस आएगा, दैट विल बी 1.1। और n जो यहां पर है इस केस में हमारे पास n 100 है बच्चों, है ना। तो चलिए अब इनका हमें सम निकालना है, यानी कि S 100 निकालना है, तो यहां तो 100 बाई टू और यहां पे टू ए यानी कि 0.6 और n माइनस वन यानी कि 100 माइनस वन और d के जगह पे 1.1 हो जाएगा। यहाँ पे डेसिमल में है तो दशमलव में है तो थोड़ी सी सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी, ठीक है। तो 100 से 2 में जब डिवाइड हम करेंगे तो ये बच्चों 50 आएगा, 6 को 2 से 12 करोगे मल्टीप्लाई तो 12 आता है, दैट मीन्स कि 1.2 हो जाएगा। और ये 99 को जब मल्टीप्लाई आप किससे करोगे भाई, 99 का मल्टीप्लीकेशन आप करोगे 1.1 से, ध्यान दीजिएगा। तो 99 का 1.1 से, तो मैंने बताया था ना कि जब 99 का 1.1 से हम मल्टी यानी 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक यहाँ पे जीरो रखो और एक यहाँ पे जीरो रखो, जीरो से 9 को ऐड करो 9, 9 और 9 क्या हो गया 18, कैरी 1, और 9 में शून्य को ऐड करोगे तो 9 और एक हो गया 10, यानी कि 1089 होगा, 1089 होगा। तो यानी कि अब हमारे पास आ गया ए फिफ्टी, फिर आ गया 1.2 और ये आ गया 1089 होगा, और निन्यानवे को 1.1 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो एक प्लेस के बाद डेसिमल यानी कि 108.9 के बराबर आ गया। अब इसके आगे हम आते हैं 50, अब यहाँ पे 1.9, 1.2 है और 108.9 है, ठीक है। अब इन दोनों को हमने 1000, ठीक है, इसमें आप इसको बेसिकली 12 को हमें ऐड करना है, नथिंग मोर देन दैट, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, अगर आपको लगता है कहीं भी ऐसे दिक्कत है ना तो सिंपल सा आप इसको ऐड करके 108.9 कीजिएगा और यहाँ पे 1.2 कर दीजिएगा। 9 और 2 क्या हो गया 11, ठीक है, 1, 8 और 1 शून्य, ठीक है, 1, 1 और 1, यानी कि 110 पॉइंट क्या होगा, 1 होगा, 1, ठीक है, 110.1 के बराबर होगा, है ना। ऐसे भी आप बेसिकली अगर आप 1089 में अगर आप 12 को ऐड करते हो तो ऐसे ऐड कर लो ना, ठीक है, और एक प्लेस के बाद यहाँ भी डेसिमल है, यहाँ भी डेसिमल है, डेसिमल 9 और 2 11, क्या 1 हो गया, 8 और 9 1 10, ठीक है, शून्य हो गया, 1 आ गया यहाँ पर, ठीक है, 1 और यहाँ पर 110.1 हो गया, ठीक है ना। तो जैसे भी आपको मल्टीप्लाई करना हो, लेकिन थोड़ा प्रिकॉशन लेकर के कीजिएगा, तो ये 110.1 होगा, है ना। अब देखो इसके नीचे अगर हमने 10 कर दिया, ठीक है, तो यहां पर याद रखना, तो ए आपका यहां से यहां पे कट गया। आप 5 को मल्टीप्लाई करोगे 1101 से, ठीक है, तो यानी कि 1101 से 5 को मल्टीप्लाई करते हो, 1000 को अगर 5 से करोगे तो 5000 आएगा, 101 को 5 से करोगे तो पाँच सौ पाँच हो, पाँच सौ पाँच हो जाएगा, यानी कि 5505 होगा, पाँच हजार पाँच, पाँच हजार पाँच सौ पाँच, फाइव थाउजेंड और फाइव जीरो फाइव बच्चों इसका आंसर होगा। आराम से करेंगे, डेसिमल है, कोई जल्दीबाजी हमें करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें मार्क्स 100 लेकर आना है। तो अभी से हमें अपनी अच्छी आदतों को डालना पड़ेगा, अच्छी आदतों को लाना पड़ेगा कि सम को आराम से पेशेंस के साथ हमें करना है। अगले सम आते हैं, इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं बच्चों। इसके फोर्थ पार्ट में जो ए का वैल्यू है चेक कर लो। ए हमारे पास जो है यहाँ पे वन बाई फिफ्टीन है, ए यहाँ पर वन बाई फिफ्टीन है, और डी जो है वो one by twelve minus one by fifteen कर लो, ठीक है। 12 और 15 का जो एलसीएम होगा ना वो 60 होगा, ठीक है, क्योंकि आगे मल्टीपल करते जाओ तो 24 आएगा जो 15 से डिविजिबल नहीं है, 36 आएगा 15 से डिविजिबल नहीं है, 48 आएगा 15 से डिविजिबल नहीं है, ठीक है, और उसके बाद 60 आएगा, यानी कि 60 जो है उसको 12 भी डिवाइड करते हैं और 15 भी डिवाइड करते हैं, तो इसको कहते हैं ना लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि सबसे छोटा जो कॉमन मल्टीपल है जिस, जिसको, जिससे दोनों, जिसको दोनों एग्जैक्टली डिवाइड कर दें वही तो आपका एलसीएम होता है। तो बाकी निकाल करके आप कर लो, लेकिन मैं इसको डायरेक्टली कर रहा हूं। 60 हो गया तो 12 पाँच 60 हो गया, और यहाँ पे यानी कि वन बाई ए सिक्सटी के बराबर हो गया। तो ए निकल गया और डी निकल गया। अब कितने टर्म्स का हमें सम निकालना भाई, यहाँ पर अप टू 11 टर्म पूछ रहा है, यानी कि एस इलेवन पूछ रहा है। तो एस इलेवन का मतलब कि इलेवन बाई टू और यहाँ पे टू ए यानी कि वन बाई फिफ्टीन एंड प्लस क्या हो गया इलेवन माइनस वन, और डी के जगह पे क्या करेंगे वन बाई सिक्सटी कर देंगे। अब यहाँ पे बच्चों इलेवन बाई टू आ गया, उसके बाद यहाँ पर टू बाई फिफ्टीन आ गया, इलेवन से वन माइनस होगा तो ए प्लस टेन बाई सिक्सटी आ जाएगा, है ना।
ये टेन बाई सिक्सटी आ गया, देख लो eleven minus one is ten, ten by sixty, तो काट करके इसको आप वन बाई सिक्स भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया इलेवन बाई टू और यहाँ पे आ गया two by fifteen and plus क्या हो गया वन बाई सिक्स। अब हमें पंद्रह और छह का एलसीएम ढूंढना है, जरा ध्यान दो। तो पंद्रह और छह का, अब चलो आगे चलते रहो मल्टीपल, पंद्रह का मल्टीपल क्या होगा, अब पहला पंद्रह है उसके बाद थर्टी हो गया, तो बिल्कुल थर्टी, थर्टी जो है उसको फिफ्टीन भी एग्जैक्टली डिवाइड करेगा और छह भी एग्जैक्टली डिवाइड करेगा, यानी कि इसका एलसीएम क्या है थर्टी है। छह पांच तीस और पंद्रह दूनी तीस होता है ना। चलो तो ए आपका थर्टी हो गया, तो फिफ्टीन टू जा टू टू जा फोर, सिक्स फाइव जा फाइव, यानी कि ए आ गया इलेवन बाई टू और मल्टीप्लाई नाइन बाई थर्टी के इक्वल आ गया, ठीक है। अब थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टेन जा, यानी कि थर्टी थ्री बाई ट्वेंटी आपका आ गया। थर्टी थ्री बाई ट्वेंटी जो है मैंने आंसर चेक कर लिया, this is your correct answer, ठीक है। तो थोड़ी सी सावधानी से करनी है, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। मैं हूं आपका अपना b.k singh सर और आप देख रहे हैं maths padho channel. Maths padho के इस सेगमेंट में एपी का पार्ट हम लोग लेकर आ रहे हैं। इसके बाद, इस वीडियो के बाद मैक्सिमम दो वीडियो लगेंगे, एपी कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम एक वोटिंग करेंगे, जिस चैप्टर की आप डिमांड करेंगे वही चैप्टर फिर मैं अगला स्टार्ट करने जा रहा हूं, ठीक है। अब आइए अगला जो क्वेश्चन हमारे पास है, पहला करें कि फाइंड द सम। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसकी रेटिंग मैं फाइव स्टार की रेटिंग रखूंगा। टाइप बी में क्वेश्चन आ सकता है या सी में आ सकता है, और इसको मैं अभी स्टैंडर्ड लेवल पर रखता हूं, थोड़ा सा यहाँ पे सोचना पड़ रहा हमें, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, पहले हमें सोचना पड़ रहा। आप करें कि find the sum of the sums given below. अब देखिए पहला जो हमारे पास है कह रहा है कि सेवन और ten one by two and plus fourteen and plus क्या है यहां पर एटी फोर। देखो यहां पर ए का वैल्यू तो सेवन है और डी जो है, डी के केस में क्या करोगे टेन वन बाई टू और माइनस सेवन, बीस और एक इक्कीस बटा दो और माइनस सेवन अपॉन वन करोगे। वन और टू का एलसीएम तो आपका टू ही होगा, ठीक है, ऑब्वियसली ये टू होगा, तो इक्कीस और यहां पे चौदह, ठीक है, तो ये सेवन बाई टू जो है वो बच्चों आपका डी का वैल्यू आ गया। अब हमें यहां पर इन सब का सम निकालना है, तो हमारे पास लेकिन टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे वो हमें पता नहीं है, लेकिन एक बात तो हमें पता है भाई कि यहां पे लास्ट टर्म 84 के बराबर है, यानी कि लास्ट टर्म 84 के बराबर है, यहां पे लास्ट टर्म 84 के बराबर है, इसका मतलब ये हो गया कि इसका ए एन 84 के बराबर हो गया। पुराने वीडियो को देखिएगा, मैं सारी चीजों को बड़ा डिटेल्स में बताया हुआ है, क्योंकि ए एन जो होगा वो लास्ट टर्म के बराबर होगा। ये बहुत काम का फॉर्मूला है, बहुत इसका यूज हम करते रहेंगे। तो अब इसका मतलब हो गया कि a plus n minus one D जो है ना वो 84 के बराबर है। अब यहां पर ए का जो वैल्यू है, अब आप उसे पुट करो, ए जो है आपके पास सेवन है और प्लस, ठीक है, एन माइनस वन और डी का जो वैल्यू है दैट इज सेवन बाई टू है और इक्वल्स टू एटी फोर है। इसका मतलब हो गया कि seven and plus seven by two n और minus seven by two equals to eighty four के बराबर है। अब इसका अगर हम एलसीएम ले लें तो ये पूरा आपके पास टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन एंड प्लस सेवन एन और minus seven equals to eighty four के बराबर हो गया। अब देखो ये आ गया सेवन एन, चौदह से सात गया तो सात बचा, इस टू को यहां से हटाएंगे तो टू फोर जा एट और एट टू जा सिक्सटीन, एक सौ अड़सठ आ जाएगा, नहीं, यानी कि सेवन एन जो होगा वो one sixty eight minus seven के बराबर होगा। इसका मतलब ये हो गया कि जो सेवन एन होगा वो एक सौ इकसठ होगा, वन सिक्सटी वन होगा, ठीक है। तो एन जो होगा वो वन सिक्स वन अपॉन सेवन होगा, सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है, दो बचा, ठीक है, तो ट्वेंटी वन आ गया, तो सेवन थ्री जा, यानी कि टोटल नंबर ऑफ टर्म्स इसके ट्वेंटी थ्री हो गया। जब twenty three total number of terms आप फाइंड कर लोगे तो यानी कि अब आपको एस ट्वेंटी थ्री फाइंड करना है। तो यहां पे ट्वेंटी थ्री बाई टू और ब्रैकेट में ए प्लस एल का फॉर्मूला आप यूज करोगे क्योंकि यहां पे लास्ट टर्म हमारे पास गिवन है। तो ए का वैल्यू सेवन था और चेक करो लास्ट टर्म जो है हमारे पास वो लास्ट टर्म एटी फोर है, लास्ट टर्म एटी फोर, तो ये ट्वेंटी थ्री बाई टू आ गया और चौरासी और छह नब्बे और एक इक्यानवे हो गया, है ना, ठीक है, ये नाइन्टी वन आ जाएगा। अब हमें देखते हैं कि इसका आंसर क्या आता है। तो 91 को 23 से मल्टीप्लाई कर दो, तो देखो यहां पर थ्री वन जा थ्री आ गया, सत्ताईस और दो उनतीस, नौ दो हो गया, अठारह और दो बीस, यानी कि टू जीरो नाइन थ्री अपॉन आपके पास टू, इसका आंसर आ गया। एक बार आंसर इसका करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, two zero nine three upon two, एक हजार दो चौका आठ आ गया, बिल्कुल ठीक है, यही आपका करेक्ट, करेक्ट आंसर है। वहां पे मिक्स्ड फ्रैक्शन में दे रखा है, तो या तो आप इसको ऐसे लिखो, नहीं तो इसको आप मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो। ये आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था, ठीक है ना। अब चलिए अब इसका हम सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, इसका सेकंड पार्ट की बात करते हैं ना। इसका मैं तीनों पार्ट करवाऊंगा, इसमें कोई भी नहीं छोड़ने वाला मैं, क्योंकि मुझे लगता है कि जहां पर आपको दिक्कत है वहां तो हेल्प टीचर को करना ही चाहिए, बिल्कुल, है ना। अब सेकंड पार्ट में आ जाइए। सेकंड पार्ट में ए आपके पास 34 है और डी थर्टी, डी जो है 32 से 34 को माइनस करोगे माइनस टू आएगा और लास्ट टर्म आपके पास 10 है, यानी कि लास्ट टर्म 10 है। इसका मतलब हो गया कि ए एन हमारे पास 10 आ गया, क्योंकि ए एन जो होगा वो लास्ट टर्म के बराबर होगा। तो यहां पर a plus n minus one d जो है वो 10 के बराबर है, a plus n minus one d जो है वो 10 के बराबर है, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि 34 plus n minus one और डी के जगह पे माइनस टू जो है वो टेन के बराबर है। तो यहाँ पे thirty four minus two n plus two जो है वो टेन के बराबर है। इसका मतलब कि thirty six minus two n जो है वो टेन के बराबर है, है ना। Thirty six minus two n equals to ten. इसका मतलब कि माइनस टू एन जो है ten minus thirty six minus छब्बीस के बराबर है। तो यहाँ पर एन जो हो गया वो थर्टीन के बराबर हो जाएगा। तो टोटल थर्टीन टर्म्स है। यानी कि अब जब हम यहाँ पर एस थर्टीन निकालेंगे तो थर्टीन बाई टू हो जाएगा और ए प्लस एल, ए के जगह पर थर्टी फोर है और एल के जगह पे यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं, एल हमारे पास इस केस में दस के बराबर है, ठीक है। तो थर्टी फोर प्लस टेन आ जाएगा, तो ये थर्टीन बाई टू आ गया। चौंतीस से दस को ऐड करेंगे तो ये आपका पास, आपके पास फोर्टी फोर हो जाएगा, ये फोर्टी फोर हो जाएगा। यहाँ पे बाईस हो गया, यानी कि थर्टीन का मल्टीप्लीकेशन अगर हम अब बाईस के साथ ट्वेंटी टू के साथ करें। आइए शॉर्टकट ट्रिक इसका देख लेते हैं। ये छह आ गया और छह और दो आठ आ गया, टू वन जा टू, यानी कि टू एटी सिक्स आ गया। तो this will be two eighty six. एक बार आंसर को करेक्ट कर लेते हैं, इसका आंसर टू एटी सिक्स आ रहा है कि नहीं, तो राइट आंसर है two eighty six is your correct answer. Now we are coming to the third part. चलिए अब इसके थर्ड पार्ट को देखते हैं। थर्ड पार्ट में कह रहा है कि ए का वैल्यू, थर्ड पार्ट में ए का वैल्यू माइनस फाइव है और डी जो है माइनस एट माइनस फिर माइनस फाइव है, यानी कि माइनस एट प्लस फाइव है, ये माइनस थ्री के बराबर हो गया। और एल जो है माइनस टू थर्टी है, ठीक है ना। तो चलिए अब यहां पर एल माइनस टू थर्टी है, इसका मतलब कि ए एन जो हो गया वो माइनस टू थर्टी हो गया। इसका मतलब कि a plus n minus one d जो हो गया वो माइनस टू थर्टी हो गया, ठीक है। इसका मतलब कि minus five n plus n minus one और डी के जगह पे minus three equals to minus two thirty हो गया। तो minus five minus three n and plus three जो हो गया माइनस टू थर्टी हो गया। इसका मतलब कि minus three n minus five plus three is minus two equals to minus two thirty हो गया। इसका मतलब कि माइनस थ्री एन जब माइनस टू यहां पर जाएगा तो minus two thirty plus two हो जाएगा, तो ये माइनस टू ट्वेंटी एट के बराबर होगा, है ना। Minus two thirty plus two जो होगा, प्लस माइनस माइनस और ग्रेटर नंबर के साइन को हम ले लेंगे माइनस टू ट्वेंटी। अब यहां पर आ गया एन जो निकलेगा वो two twenty eight upon three निकलेगा, तो इक्कीस हो गया, तीन छह अठारह, यानी कि एन का वैल्यू सेवेंटी सिक्स हो गया। तो मतलब हमें एस सेवेंटी सिक्स फाइंड करना है, तो सेवेंटी सिक्स बाई टू और ए प्लस एल, और ए जो यहां पर आपके पास है that is minus five है, और एल देख लो आपके पास क्या है यहां पर, एल जो है माइनस टू थर्टी है, तो यानी कि अब यहां पर माइनस टू थर्टी ऐसे लिखेंगे। अब टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा थर्टी एट और minus two thirty minus five जो होगा ऐड करने पे माइनस टू थर्टी फाइव होगा, ये माइनस टू थर्टी फाइव आ गया। तो यानी कि अब साइन माइनस होगा और टू थर्टी फाइव को हम क्या करेंगे, थर्टी एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसका जो आंसर हम लोग चेक करते हैं नेगेटिव एट नाइन थ्री जीरो आएगा, यानी कि नेगेटिव एट नाइन थ्री जीरो आएगा। बेसिक सा मल्टीप्लिकेशन है, वो आप कर सकते हो। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने दो क्वेश्चन देखे और आपके एक्सरसाइज का, जो 5.3 एक्सरसाइज है उसका पहला क्वेश्चन में जो मेन तीन पार्ट हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है, और दूसरे क्वेश्चन का हमने तीन का तीनों पार्ट हमने डिस्कस किया, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं फिर से बोल रहा हूं, इसका सेकंड पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पेपर में बी या कभी-कभी सी सेक्शन में भी आ सकता है आपके पेपर में। तो ठीक है, आप इस तरीके से वीडियो को देखते रहिए। जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कल आपको, अब उसी के तरीके से चलेंगे। एक हफ्ते में कम से कम छह से आठ वीडियोस तो आपको मिलने ही वाले हैं, पहली बात, और हफ्ते का दो दिन आपको लाइव मिलना हुआ। अब क्या चाहिए यार, ठीक है, अब तो इतना अगर आप कर लोगे तब तो ठीक है, बाकी सौ नंबर आना है तो मेरे पेड बैच में आ जाओ, वहां पे तीन क्लास अटेंड करके देखो पहले आप, बिल्कुल बिना पे किए हुए अटेंड करके देखो। इसके लिए आपको हेल्पलाइन नंबर जो स्क्रीन पे दिया हुआ नाइन सेवन वन सेवन चार सौ बत्तीस चार सौ बत्तीस पे आपको व्हाट्सएप करना पड़ेगा। फिर आपको तीन क्लास दिए जाएंगे और इस तीन क्लास के बाद फिर वहां पे टॉपर्स के साथ बैठ करके आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। बाकी इसके टर्म्स एंड कंडीशन जानने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you so much and God bless you all. फिर अब कल यानी कि 26 तारीख को हम लोग मिलते हैं शाम में कितने बजे, सात बजे अपने लाइव सेशन के साथ।